हेलो स्टूडेंट्स तो आज का जो टॉपिक है that is selective breeding और आर्टिफिशियल सिलेक्शन ठीक है? सेलेक्टिव ब्रीडिंग और आर्टिफिशियल सिलेक्शन यानी जो लास्ट लेक्चर हमने पढ़ा था उसमें हमने देखा था नेचुरल सिलेक्शन हमने जो लास्ट लेक्चर देखा that that was natural selection ठीक है? नेचुरल सिलेक्शन ठीक है ना? और अभी जो टॉपिक है that is artificial selection ठीक है? तो these are the two topics that are inter related ठीक है ना? तो आ, आ, जो आप नाम देखते हो नेचुरल सिलेक्शन यहाँ से आप देख सकते हो कि जो नेचुरल सिलेक्शन है ठीक है ना उसमें क्या होगा जो पर्टिकुलर किसी ऑर्गेनिज्म की सिलेक्शन जो होती है ठीक है वो कौन करते हैं? इसमें जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो कौन करेगा? नेचर करेगा ठीक है? But in case of artificial selection ठीक है ना in case of artificial selection जब हम आर्टिफिशियल सिलेक्शन सिलेक्शन की बात करते हैं तो इसमें जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो कौन करेगा? That will be by human ठीक है ना ह्यूमन या ह्यूमन इंटरफेरेंस से जो सिलेक्शन होती है उसको हम कहेंगे आर्टिफिशियल सिलेक्शन ठीक है? तो नेचुरल सिलेक्शन में हमने क्या देखा था? जो डा डार्विन थ्योरी जिसकी आ, आ, जिसने नेचुरल सिलेक्शन दिया था ठीक है? तो नेचुरल सिलेक्शन अगर हम देखते हैं that was a very important theory जो क्या कहता था ठीक है? नेचुरल सिलेक्शन में क्या होता था? नेचुरल सिलेक्शन में हमने देखा था सॉरी हाँ नेचुरल सिलेक्शन में हमने क्या देखा कि किसी भी ऑर्गेनिज्म का ठीक है ना तो डार्विन थ्योरी में हमने देखा कि जो लिविंग ऑर्गेनिज्म जो प्रेजेंट होते हैं ठीक है ना यहाँ पे देखिए जो लिविंग ऑर्गेनिज्म मान के चले this is A and this is B ठीक है ना ये दो लिविंग ऑर्गेनिज्म जो है वो प्रेजेंट है ठीक है। दो लिविंग ऑर्गेनिज्म जो वो प्रेजेंट है ठीक है। अब इन दोनों ऑर्गेनिज्म में डार्विन कहता था कि इसमें क्या होगा वेरिएशन जो है वो प्रेजेंट होगा ठीक है। वेरिएशन वेरिएशन जो है वो इनमें प्रेजेंट है ठीक है। और इनमें वेरिएशन जब प्रेजेंट होता है उस वजह से क्या होगा इस वजह से इनमें डिफरेंट कैरेक्टर्स जो है वो प्रेजेंट होंगे ठीक है ना। इनमें क्या होगा इन ऑर्गेनिज्म में डिफरेंट कैरेक्टर्स जो है वो प्रेजेंट होगा ठीक है ना। तो ये डिफरेंट कैरेक्टर जो इनमें प्रेजेंट होगा ये कैरेक्टर्स इनको सर्वाइव करने में हेल्प करता है ठीक है। ये वाले जो कैरेक्टर्स है इनको सर्वाइव करने में हेल्प करते हैं। तो जो कैरेक्टर्स इनमें प्रेजेंट होता है कैरेक्टर्स ये इनमें जो कैरेक्टर्स प्रेजेंट होगा वो इनके लिए बेनिफिशियल हो सकता है या इनमें जो कैरेक्टर्स प्रेजेंट हो वो उनके लिए क्या हो सकता है हार्मफुल भी हो सकता है मीन्स बेनिफिशियल नहीं हो सकता ठीक है ना। तो जब हम देखते हैं नेचुरल सिलेक्शन में क्या होता है दो ऑर्गेनिज्म जो प्रेजेंट है इनमें जो कुछ स्पेसिफिक कैरेक्टर्स इनमें प्रेजेंट है, ठीक है ना। इन दोनों में क्या है, वेरिएशन जो है वो प्रेजेंट होता है, जिनसे एक स्पेसिफिक कैरेक्टर जो है ये वेरिएशंस होने की वजह से इनमें कुछ स्पेसिफिक कैरेक्टर्स जो है वो फॉर्म होती है, ठीक है। वो उनको एनवायरनमेंट में हेल्प करने के लिए सर्वाइव करते हैं, ठीक है ना। तो उसमें अगर हम एग्जाम्पल लेते हैं जिराफ की, ठीक है ना। तो natural selection, Darwin theory of natural selection में डार्विन थ्योरी किसकी एग्जाम्पल देती है? डार्विन थ्योरी जो है वो एग्जाम्पल देती है किसकी? जिराफ की, ठीक है ना। वो कहता है कि जो जिराफ पहले हुआ करता था छोटे ही हुआ करते थे, ठीक है। तो दो किस्म के जिराफ थे उस टाइम पे, एक छोटे थे डियर लाइक, ठीक है ना, मतलब पहले तो डियर लाइक थे, ठीक है। आ, उसके बाद एक टाइम ऐसा आया कि क्या हुआ, जो नेचुरल सॉरी जो वेजिटेशन है, ग्राउंड वेजिटेशन, वो क्या हुआ, ख़त्म हो गया, ठीक है ना। ग्राउंड वेजिटेशन के ख़त्म होने की वजह से क्या हुआ, इनको अब जो उनकी अवेलेबिलिटी जो फूड है, फूड थे या इनको जो लीव्स खाना था, उनके लिए इनको क्या अप्रोच करना था, आप ट्रीज़ को अप्रोच करना था, ठीक है। तो ट्रीज़ को अप्रोच करना था, इसलिए उन्होंने अपने बॉडी में कुछ वेरिएशंस लाए, ठीक है। तो वो वेरिएशन जब हम देखते हैं, ठीक है, तो वो वेरिएशन जब हम देखते हैं तो वो वेरिएशन जो है ये होता है, ठीक है। यहाँ देखिए, एक रहा डियर लाइक, ठीक है। अब इसमें जो वेरिएशन, इसने वेरिएशन नहीं लाया, ठीक। एक दूसरा जिराफ था, उसने अपने बॉडी में कुछ वेरिएशंस लाए, ठीक है ना, वेरिएशंस लाए, ठीक है, कुछ वेरिएशंस लाए, मतलब इनकी जो नेक है वो क्या हो गया, that was अपने, मतलब वो लोग अप्रोच करते रहे लीव्स की तरफ, तो एक टाइम ऐसा आया इनकी नेक जो है वो क्या हुआ, लॉन्ग हो गई, डेवलप हो गई, ठीक है ना। और लॉन्गर होने की वजह से वो हायर ब्रांचेस को क्या कर सकते हैं, they can get their food from the higher branches of the trees, ठीक है। तो इसमें जो वेरिएशन आया, ठीक है ना, ये इसमें, इसमें ए में, ए में जिराफ में जो वेरिएशन आया है, वो वेरिएशन अब इसको क्या करेगा, हेल्प करेगा सर्वाइव करने में, ठीक है ना। इसमें जो वेरिएशन आया है, ठीक है, ये वेरिएशन जो है इसको क्या करेगा, ये इसके लिए बेनिफिशियल है और इसको सर्वाइव करने में हेल्प करेगा, ठीक है, अपने एनवायरनमेंट में, ठीक है। जो एनवायरनमेंट में चेंजेस आए जिसके हिसाब से इसने अपने आप को क्या किया, अडाप्ट किया। बट जो ये बी वाला जिराफ है, ठीक है ना, ये जिराफ जो है अब इसके पास जो नेक है वो छोटा है, अब इनकी जो ग्राउस ये ग्राउंड वेजिटेशन है वो भी ख़त्म हो चुका है, ठीक है। अब ये इनको फूड की अवेलेबिलिटी मिलना मुश्किल है, ठीक है, मीन्स इसने अपने एनवायरनमेंट के हिसाब से अपने आप को अडाप्ट नहीं किया, ठीक है। तो जब इसने अपने आप को अडाप्ट नहीं किया तो इसकी जो ये ऑर्गेनिज्म है, बी वाला जो ऑर्गेनिज्म है, इसका इरेडिकेशन यानी इसकी आ, इरेडिकेशन ऑफ द एनवायरनमेंट से होने की चांसेस मैक्सिमम है। हाउएवर इसके कंपैरिजन में जो ये जिराफ है, ये वाला जिराफ है जिसका जो लेग, सॉरी जिसका जो नेक और या फ्रंट लेग जो है वो लॉन्गर होगा, ठीक है, और वो हायर ब्रांचेस को क्या करेंगे, हायर ब्रांचेस से लीव्स को वो एक्वायर करेंगे, ठीक है। तो दैट मीन्स इसमें जो वेरिएशंस है, ठीक है ना, इसकी जो वेरिएशंस है उसने इसको इस जिराफ को अपने एनवायरनमेंट में सर्वाइव करने के लिए हेल्प किया, ठीक है। या हम सिंपल वर्ड में बोलते हैं कि नेचर ने, नेचर ने ये वाला जिराफ है, नेचर ने इसमें हम नेचुरल सिलेक्शन में कहते हैं जो ये जिराफ था और ये जिराफ था जिसका नेक जो है लंबा था, ठीक है ना। तो ये ए वाला जिराफ और ये बी वाला जिराफ, ठीक है, जिसका नेक लंबा था, तो ये अपने एनवायरनमेंट में सर्वाइव करेंगे और ये जो है सर्वाइव नहीं करेगा, ठीक है। तो हम इस चीज़ में कहते हैं, हम इसमें ये कहते हैं, हाँ, तो दो जिराफ थे हमारे पास, एक, एक का नेक छोटा था, दूसरे का नेक जो है वो लंबा था, ठीक है। तो इसमें जो चेंजेस है, वेरिएशन है, ये इसको सर्वाइव करने में हेल्प करेगा, ठीक है। और ये जो जिराफ है, कौन सा, बी वाला, ठीक है ना, ये सर्वाइव नहीं कर पाएगा, ये, ये इसकी एक्सटिंक्ट होने के चांसेस मैक्सिमम रहेंगे क्योंकि ये अडेप्ट नहीं कर पाया, ठीक है। तो ये वाला जो है इसकी सर्वाइवल के चांसेस मैक्सिमम है, ठीक है ना। तो हम इसमें कहते हैं कि अगर ये वाला ऑर्गेनिज्म एक्सटिंक्ट हो जाता है, ठीक है, और ये सर्वाइव करती है, ठीक है ना, और जो लॉन्गर नेक वाला जिराफ सर्वाइव करती है, तो हम कहते हैं नेचर ने, ठीक है ना, इस ऑर्गेनिज्म को सेलेक्ट किया, ठीक है, और इसको सेलेक्ट करने की वजह से हम इसको बोलते हैं नेचुरल सिलेक्शन, ठीक है। और इस ऑर्गेनिज्म की सिलेक्शन जो है वो किसने किया, नेचर ने किया, तो उसे हम नेचुरल सिलेक्शन कहते हैं, ठीक है। हाउएवर इसके कंपैरिजन में, ठीक है, इसके कंपैरिजन में अगर किसी भी ऑर्गेनिज्म में, ठीक है ना, दो ऑर्गेनिज्म है यहाँ पे प्रेजेंट, ठीक है, दो ऑर्गेनिज्म है, उनमें कुछ स्पेशल कैरेक्टर जो है वो प्रेजेंट है। मान के चलिए इट इज़ ए काउ, ठीक है ना, it is a cow A और इज़ द काउ बी, ठीक है ना। हम देखते हैं कि काउ की जो बी की जो मिल्क यील्ड है, ठीक है ना, मिल्क यील्ड है वो बहुत ज़्यादा है, क्या है, मिल्क यील्ड जो है बहुत ज़्यादा है, यानी मिल्क जो है वो बहुत प्रोड्यूस करती है, ठीक है। और तो अगर ये जो बी स्पीशीज़ है, हमने देखा कि इनमें और इसमें ये वाला काउ जो है, ये इसकी काउ, इसकी जो यील्ड है या इसकी जो मिल्क की टेस्ट है, मान के चलिए टेस्ट जो है वो क्या है, वो टेस्ट जो है काफ़ी अच्छा है, ठीक है। तो हमने जो दो कैरेक्टर्स देखे इन ऑर्गेनिज्म में, बिल्कुल देर वेर They were selected by the humans, ठीक है। जब इन ऐसे जो कैरेक्टर्स को जो ह्यूमन उनको प्रेफर करती है, ठीक है, तो उसको एक्वायर करने के लिए क्या करेंगे, उसको एक्वायर करने के लिए ये जो दोनों स्पीशीज़ इनकी हम ब्रीडिंग कराएँगे, ठीक है ना। ब्रीडिंग करा के एक नया स्पीशीज़ आएगा जिसमें दोनों कैरेक्टर प्रेजेंट होगा, यानी मिल्क यील्ड जो है वो भी ज़्यादा होगा और टेस्ट जो है वो भी अच्छा होगा, ठीक है। तो इस तरह की जो ब्रीडिंग है जिसमें ह्यूमन जो है एक सेलेक्टिव ब्रीड को सेलेक्ट करते हैं, ठीक है ना, to attain specific, to acquire a specific character in a particular organism, इस तरह की जो ब्रीडिंग है उसको हम क्या क्या कहेंगे, सेलेक्टिव ब्रीडिंग और आर्टिफिशियल सिलेक्शन, ठीक है। So what is selective breeding, ठीक। Selective breeding it is a process, ठीक है ना, ये एक प्रोसेस है, ठीक है ना, जिस तरह नेचुरल सिलेक्शन हुआ करता था, it's also process of breeding plants and animals, ठीक है। इसमें हम ब्रीड कराते हैं किसकी, प्लांट्स की भी और एनिमल्स की, ठीक है। फॉर अ पर्टिकुलर ट्रेट, एक पर्टिकुलर ट्रेट के लिए, एक स्पेसिफिक ट्रेट के लिए हम क्या कराते हैं, ब्रीडिंग कराते हैं, किसकी, प्लांट्स की भी कराते हैं और एनिमल्स की भी ब्रीडिंग कराते हैं, ठीक है ना। तो the term selective breeding is synonymous with the artificial selection, यानी अगर हम अगर हम सेलेक्टिव ब्रीडिंग की बात करें, ठीक है ना, या हम कहें आर्टिफिशियल सिलेक्शन, ठीक है, या हम कहें आर्टिफिशियल सिलेक्शन, ठीक है। So these are the synonymous word, ये एक ही वर्ड है, ठीक है। So the selection process is artificial. The selection process जो है, अब इसमें हमने नेचुरल सिलेक्शन में क्या देखा, हमने नेचुरल सिलेक्शन में देखा जो नेचुरल सिलेक्शन था that was natural, ठीक है ना, सिलेक्शन प्रोसेस नेचुरल सिलेक्शन में वो क्या था, नेचुरल था, ठीक है। और हम आर्टिफिशियल सिलेक्शन में जब हम बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की, that is artificial, ठीक है। तो आर्टिफिशियल सिलेक्शन, इसमें जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो आर्टिफिशियल है। The selection process is artificial when human preferences for specific traits have a significant effect on the changes in a particular population or species. यानी इसमें हम जो सिलेक्शन प्रोसेस है एक तो आर्टिफिशियल है, ठीक है ना, आर्टिफिशियली हम सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, आर्टिफिशियली सेलेक्ट करेंगे एक। When human preference for a specific, जब ह्यूमन जो है किसी ऑर्गेनिज्म की स्पेसिफिक ट्रेट को जो वो प्रेफर करती है, ठीक है ना, प्रेफर करती है, तो उसको हम आर्टिफिशियली क्या करते हैं, सेलेक्ट करते हैं, ठीक है ना। That have a significant, जिसकी वजह से क्या होगा, एक सिग्निफिकेंट इफेक्ट हो सकती है, ठीक है ना, on changes in a particular population. एक पर्टिकुलर पॉपुलेशन में क्या होगा, एक सेलेक्टिव आर्टिफिशियल सिलेक्शन करने से स्पेसिफिक ट्रेट जो है वो जिनको प्रेफर करती है, ठीक है, तो उस वजह से इन ऑर्गेनिज्म में जो एक स्पेसिफिक ट्रेट आएगा, ठीक है ना, एक नया ट्रेट आएगा जिससे इस पॉपुलेशन में क्या होगा, एक चेंज आएँगे, ठीक है। तो इस तरह की जो प्रोसेस है उसको हम क्या कहेंगे, उसको हम कहेंगे सिलेक्शन प्रोसेस, ठीक है। Now what is domestication and सेलेक्टिव ब्रीडिंग, ठीक है। तो ये डोमेस्टिकेशन एक टर्म है जो आपको आ, पता करना है कि ये क्या होता है, ठीक है ना। So domestication is what, domestication it is a process, एक प्रोसेस है जिसमें क्या होता है, whereby a population of an animal और a plant through a process of artificial selection is changed, उस, वो उसको क्या किया जाता है, चेंज किया जाता है एट जेनेटिक लेवल, ठीक है ना। जेनेटिक लेवल पे उसको चेंज किया जाता है और उसके बाद क्या किया जाता है, accentuating traits desired by humans, ठीक है ना। और उसमें जो स्पेसिफिक ट्रेट्स जो है, जो which are preferred by the humans, उस चीज़ को हम क्या करते हैं, उसमें एसेंचुएट करते हैं, यानी उसमें इनकलकेट करते हैं, ठीक है। So domestication is what, it is a process जिसमें हम एक पॉपुलेशन, किसी भी population, whether it is the population of plant और whether the population of animal, ठीक है। तो इस प्लांट के और एनिमल के पॉपुलेशन में जब हम देखते हैं तो डोमेस्टिकेशन में हम क्या करते हैं, इन पॉपुलेशन ऑफ प्लांट और पॉपुलेशन ऑफ एनिमल को हम क्या करते हैं, through a process of artificial selection से, क्या आर्टिफिशियल सिलेक्शन से इसको क्या करते हैं, चेंज करते हैं एट ए जेनेटिक लेवल, ठीक है ना। इसकी जीन लेवल में हम कुछ चेंजेस लाते हैं, ठीक है ना, accentuating traits desired by humans, ठीक है ना, और वो ट्रेट्स विच आर सेलेक्टेड और which are desired by humans, ठीक है। तो इसको हम बोलेंगे डोमेस्टिकेशन, ठीक है ना। फिर उसके बाद है it differs from taming in that a change in the genetics and a physical trait of an animal occurs, ठीक है ना। And taming is the process by which animals become used to the presence of animals. So ये जो इसमें डोमेस्टिकेशन है, इट डिफरेंस फॉर टेमिंग से ये डिफर करता है, ठीक है ना। तो that a change in genetics and physical trait of animal, इसमें क्या होता है, चेंज हो रही है किसमें, एक तो जेनेटिक लेवल में, और जब जेनेटिक लेवल में चेंज होगा तो जाहिर सी बात है फिजिकल ट्रेट में भी चेंज होगा, ठीक है। And taming is the process, और एक टेमिंग टर्म है, that is the process by which animals become use to the presence of humans, जो एनिमल जो है वो बिकम यूज, ठीक है ना, to the presence of humans की प्रेजेंस से, तो उसको हम क्या बोलेंगे, टेमिंग कहेंगे, ठीक है। चलिए अब उसके बाद है, हाँ, तो there is a historical support of selective breeding की uh, क्या ऐसा सपोर्ट रहा है, ठीक है ना, हिस्टोरिकल सपोर्ट है फॉर सेलेक्टिव ब्रीडिंग, ठीक। तो चार्ल्स डार्विन ने ही रोट, उसने क्या लिखा था, उसने लिखा जो सेलेक्टिव ब्रीडिंग है हैड बीन सक्सेसफुल, ठीक है ना, in producing change over time in his book on the origin of species, ठीक है ना। तो वो कहता है कि how selective breeding has been successful, ये किस तरीके से सक्सेसफुल रहा सेलेक्टिव ब्रीडिंग, ठीक है ना, ठीक, producing a change over time in his book, और टाइम के हिसाब से वो अपनी जो ओरिजिन ऑफ स्पीशीज़ है उसमें भी कुछ चेंजेस लाते गए, ठीक है ना। तो ये जो बुक है जो किसने लिखा है, चार्ल्स डार्विन ने, ठीक है ना। The first chapter of the book discuss the selective breeding and domestication, ठीक है। उसमें उसने किसके बारे में लिखा है, एक तो सेलेक्टिव ब्रीडिंग के बारे में और दूसरा डोमेस्टिकेशन के बारे में लिखा है। सच एज पीजन की डोमेस्टिकेशन को लेकर, डॉग्स के लेकर, ठीक है ना, एंड कैटल्स को लेकर, ठीक है ना। These are the different organisms, ठीक है, जिनको हमने सेलेक्ट किया है एक पर्टिकुलर ट्रीट के लिए, ठीक है ना। So selective breeding as a was used by Darwin as a way to introduce the theory of natural selection and to support it, ठीक है। तो सेलेक्टिव जो ब्रीडिंग यूज़ किया है किसने, सेलेक्टिव ब्रीडिंग, ठीक है ना, that was use by Darwin ने उसको यूज़ किया, क्यों, टू इंट्रोड्यूस, क्या इंट्रोड्यूस करने के लिए, the theory of natural selection, ठीक है ना, जो नेचुरल सिलेक्शन की थ्योरी है उसको इंट्रोड्यूस करने के लिए और टू सपोर्ट है उसको सपोर्ट करने के लिए डार्विन ने सेलेक्टिव ब्रीडिंग की यूज़ की, ठीक है ना। So what are the advantages of selective breeding, अगर हम जब सेलेक्टिव ब्रीडिंग करते हैं कि इसके क्या एडवांटेजेस है, ठीक है ना। हमने जैसे प्लांट्स और एनिमल्स की क्या की, सेलेक्टिव ब्रीडिंग किया, ठीक है ना, तो उसमें हमने देखना है कि ऐसा क्या है इसमें, ऐसा आ, क्या एडवांटेजेस है सेलेक्टिव ब्रीडिंग का, ठीक है। जैसे हम सेलेक्टिव ब्रीडिंग कहाँ कहाँ के कहाँ कहाँ करते हैं, डिफरेंट ऑर्गेनिज्म में करते हैं, जैसे हम डॉग्स में करते हैं, ठीक है ना, डॉग्स की सेलेक्टिव ब्रीडिंग कराते हैं, ठीक है, या हम किसकी केट्स की हम सेलेक्टिव ब्रीडिंग कर सकते हैं, ठीक है, या डिफरेंट प्लांट्स की भी हम क्या करते हैं, सेलेक्टिव ब्रीडिंग करते हैं, ठीक है ना। क्यों कराते हैं सेलेक्टिव ब्रीडिंग, जैसे इनके जो प्लांट्स अगर इनकी यील्ड ज़्यादा हो, ठीक है, या अगर हम देखें, ठीक है ना, जो डिफरेंट ब्रीड है डॉग्स के, हम उनको अटेन करने के लिए, ठीक है ना, आ, इनकी क्या कराती है, सेलेक्टिव ब्रीडिंग जो है वो कराते हैं, ठीक है। तो सेलेक्टिव ब्रीडिंग जो है वो क्या करता है, इट ट्राइज टू एस्टैब्लिश, ये किस में हेल्प करता है, एस्टैब्लिश करने के लिए, it tries to establish and maintain certain stable traits that animals will pass to the next generation, ठीक है ना। सो सेलेक्टिव ब्रीडिंग जो है वो किस में हेल्प करता है, to establish and maintain a certain स्टेबल ट्रेट्स, ठीक है ना। कुछ सेलेक्टिव ब्रीडिंग में हम एस्टैब्लिश करने की कोशिश करते हैं और मेंटेन करने की कोशिश करते हैं कुछ स्टेबल ट्रेट को, ठीक है ना, जो एनिमल जो है एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में पास करते हैं, ठीक है ना। नाउ अब उसके बाद है एडवांटेज, सेकंड एडवांटेज, ठीक है ना। These are the traits that human find desirable in domesticated species, ठीक है ना। तो ये जो सेलेक्टिव ब्रीडिंग की जो एडवांटेजेस है उसमें क्या है, these are the traits that humans find desirable, ठीक है ना। These are the traits, ये क्या है selective breeding, these are trait that human find desirable, ठीक है ना। In domesticated species, domesticated species में ये क्या है, that is desirable, such as disease resistance है, क्या क्या है, सच एज डिजीज रेजिस्टेंस, ठीक है ना, स्ट्रेंथ है, कामनेस है, मोर लीन, ठीक है ना। So these are what, these are the traits that human find desirable in domesticated species में जो ट्रेट है, ठीक है ना, uh, तो इस तरह की ट्रेट जो है वो पाया जाता है। In many cases these makes the species stronger, ठीक है ना। तो इस तरह की जो चेंजेस है उससे क्या होगा, जो स्पीशीज है वो स्ट्रॉन्गर स्ट्रॉन्गर हो जाता है, ठीक है ना। हम्म, चलिए फिर उसके बाद है डिसएडवांटेज ऑफ सेलेक्टिव ब्रीडिंग। जो सेलेक्टिव ब्रीडिंग होता है, क्या इसके कोई डिसएडवांटेज है या या इसकी कोई आ, क्या बोलते हैं उसको, क्या कोई डिसएडवांटेज है या सेलेक्टिव ब्रीडिंग से रिलेटेड, ठीक है ना। तो this is how things goes, ठीक है ना। हमें देखना है डिसएडवांटेजेस क्या है इसके। Breeding from too small or a gene pool, ठीक है ना। Breeding from too small or a gene pool can lead to the passing end of undesirable characters or even the collapse of the breeding population due to what is called inbreeding depression, ठीक है ना। डिसएडवांटेजेस क्या है सेलेक्टिव ब्रीडिंग का, तो इसमें यह है कि जो ब्रीडिंग जो है from too small gene pool can lead to the passing of undesirable characteristics, ठीक है ना। अगर ब्रीडिंग जो है वो हो रहा है, ठीक है ना, टू स्मॉल बहुत कम हो रहा है, ठीक है, and a gene pool can lead to the passing, और अगर उसमें क्या हो जाता है, जीन जो है, जीन पूल जो है अगर उसमें फॉर्म हुआ है, ठीक है, तो it leads to passing of undesirable characters जो है वो होने के चांसेस मैक्सिमम होते हैं, ठीक है। So breeding for too small gene pool can lead to the passing of undesirable characters or even a collapse of breed population due to what is called inbreeding depression कहते हैं, ठीक है।
तो डिसएडवांटेज ये है कि अगर किसी स्मॉल पॉपुलेशन में आप ब्रीडिंग कराते हो, a gene pool can lead to the passing of undesirable, जो जीन पूल है it will lead to the passing of undesirable characters जो है वो पास होने नहीं देगा, ठीक है। और even a collapse of the breed population due to what is called inbreeding depression. अगर इनब्रीडिंग डिप्रेशन होता है तो, uh, there is a chance of collapse of breed population, ठीक है ना। फिर उसके बाद नेक्स्ट जो है that is breeding, इसकी क्या सेकंड डिसएडवांटेज है वो है breeding for only one trait, ठीक है ना, over all others can cause problem, ठीक है। अगर ब्रीडिंग जो है एक ही ट्रेट के लिए हो रहा है, ठीक है ना, तो एक ही ट्रेट के लिए डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स में होगा तो उस वजह से क्या होगा, प्रॉब्लम जो है वो कॉज करेंगे, ठीक है ना। जैसे फॉर एग्जांपल सर्टन रूस्टर्स है, क्या है सर्टन रूस्टर्स, यानी, अ, जो कॉक होते हैं, ठीक है ना। तो, अ, सर्टन रूस्टर्स जो है उनको ब्रेड ब्रीड कराया था, उनकी ब्रीडिंग कराई थी, ठीक है ना, फॉर फास्ट ग्रोथ के लिए, ठीक है ना, फास्ट ग्रोथ के लिए एंड हैवी मसल्स के लिए, अ, इनको क्या कराया, ब्रीड कराया, ठीक है। तो, अ, did not know how to perform the typical rooster courtship dance, ठीक है। तो हमने देखा कि इन रूस्टर्स में क्या है, they didn't know how to perform the typical rooster courtship dances जो है वो कैसे किया जाता है, ठीक है ना। जो बिहेवियरल चेंजेस है, ठीक है ना, वो कोर्टशिप डांस जिसे हम कहते हैं वो क्या होता है, जो कोर्टशिप डांस है they did not know how to perform, ठीक है ना। ये जो ऑर्गेनिज्म यहाँ पे प्रेजेंट है इनको नहीं पता था कि, कि कैसे करना होता है, ठीक। No mating dance led to the roosters to kill the hens, no mating dance led to the roosters, ठीक है ना, to kill the hens after reproducing with them, ठीक है। तो no mating dance led to the roosters, ठीक है ना, जो कोई भी मेटिंग डांस है, ठीक है ना, जिससे लो-, अ, रोस्टर्स को क्या किया, to kill the hens after reproducing with them, ठीक है। जो हैंस जो प्रोड्यूस होता है आफ्टर रिप्रोडक्शन, ठीक है ना, तो no mating dance led to the roosters, ठीक है ना, अ, किसी ने भी रोस्टर्स की तरफ ये नहीं किया kill the hens and after producing with them, this is not a trait which encourage survival of the species, ठीक है ना। तो ये है breeding for only one trait over all others can cause problem हो सकती है। और अगर हम देखते हैं for example certain roosters bred for the first period के लिए वो ब्रीड करते हैं और हैवी मसल्स के लिए, did not know how to perform the typical rooster courtship dance, ठीक है ना। फिर उसके बाद है the dance bond the roosters to the hens, ठीक है। तो ये रूस्टर जो है इनमें एक डांस करने की कैरेक्टर होती है, ठीक है, जिसको देख के अगर हमने स्पेसिफिक सेलेक्ट किया है, ठीक है, या उस कैरेक्टर को स्किप करना चाहते हो तो mating dance led to the roosters To kill the hens after reproducing with them. This is not a trait which encourages, ठीक है ना। तो ऐसे ट्रेट जो है वो क्या करते हैं, इनकरेज नहीं करता किसी स्पीशीज़ की सर्वाइवल को, ठीक है। सो ये हुआ इन ब्रीड, सेलेक्टिव ब्रीडिंग और आर्टिफिशियल ब्रीडिंग, ठीक है। तो सेलेक्टिव ब्रीडिंग और आर्टिफिशियल ब्रीडिंग में हमने क्या किया, स्पेसिफिक ट्रेट्स को हमने सेलेक्ट की, ठीक है ना। तो उनको सेलेक्ट करने के बाद उनको ब्रीड कराया, ठीक है ना। तो ब्रीड किया जब, जब इनकी ब्रीडिंग कराई गई, ठीक है, तो हमें एक प्रेफर्ड जो है एक ऐसा ऑर्गेनिज्म या एक ऐसी स्पीशीज़ मिल जाती है कंटेनिंग द डिज़ायर्ड कैरेक्टर्स, ठीक है ना, जो हमें डिज़ायर्ड कैरेक्टर्स जो हमें uh, जो कैरेक्टर्स हमें डिज़ायर्ड था वो कैरेक्टर्स उनमें प्रेजेंट होंगे, ठीक है ना। तो हम एग्जाम्पल देखते हैं किसकी, these are the examples of selective breeding, ठीक है ना। जब हम सेलेक्टिव ब्रीडिंग की एग्जाम्पल देखते हैं तो आप यहाँ पे देखिए, these are what, these are the carrots in a variety of colours, ठीक है। तो हमारे पास जो कैरेक्टर था, जो कैरेट्स था वो रेड कलर के ही थे या ऑरेंज के ही थे, ठीक है ना। तो अब क्या हुआ, एग्जाम्पल्स ऑफ सेलेक्टिव ब्रीडिंग, ठीक है ना। तो ये जो ऑर्गेनिजम्स है, ठीक है ना, इनकी जो स्पेसिफिक ट्रेट है उनको एक्वायर करने के लिए आपस में ब्रीड कराया, ठीक है ना। ब्रीडिंग कराने के बाद क्या हो गया, ये जो ऑर्गेनिज्म है वो ये जो कैरेट्स है, ठीक है ना, डिफरेंट ऑर्गेनिज्म, डिफरेंट कैरेट्स या डिफरेंट प्लांट जो है वो प्रोड्यूस होती है किस थ्रू सेलेक्टिव ब्रीडिंग के लिए, ठीक है ना। इनमें कुछ में न्यूट्रन कंटेंट जो है वो ज़्यादा होगा तो उनको हम सेलेक्ट करेंगे और उनके ब्रीड कराएंगे, ठीक है, जिनमें, ठीक है ना। So these are the carrots in a variety of colours, ठीक है ना, जिसमें क्या है वैरायटी ऑफ कलर जो है वो प्रेजेंट है, ठीक है। So second example of breeding, एक तो हमने देखा डिफरेंट कैरेट जो है वो प्रेजेंट थे, ठीक है। अब सेकंड एग्जांपल अगर हम सेलेक्टिव ब्रीडिंग की देखें तो उसमें क्या है, सेलेक्टिव ब्रीडिंग में अगर हम देखते हैं जो कॉर्न्स होता है, ठीक है ना, ये कॉर्न्स जो है इसमें क्या होता है, there is presence of variegated ears of maize, ठीक है ना, कि इसमें क्या प्रेजेंट है, वेरीगेटेड ईयर ऑफ मेज जो है वो इनमें प्रेजेंट होता है इन इंडियन कॉर्न में, ठीक है ना। तो हाँ, एग्जाम्पल अगर हम देखते हैं सेलेक्टिव ब्रीडिंग के तो ये कौन सा है, ठीक है ना। आप इनकी कलरेशन जो है वो बिल्कुल चेंज हो गया है, ठीक है, एक का बिल्कुल वाइट है, एक का येलो हो चुका है, ठीक है ना। सो ये क्या हुआ, these are the selective breeding, ठीक है ना। सेलेक्टिव ब्रीड करा के डिफरेंट स्पीशीज़ जो है वो प्रोड्यूस करता है, वेरीगेटेड एयर्स ऑफ मेज या इंडियन कॉर्न, ठीक है ना। अब नेक्स्ट एग्जाम्पल है that is Next example is what, that is the Charolais cattle produce beef that has been more red meat than less fat, ठीक है ना। सो कैरोलियस कैटल जो है it is also an example of inbreeding, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या होगा, जो कैरोलियस कैटल है वो प्रोड्यूस बीफ करता है that has more red meat और लेस फैट, ठीक है ना, जिसमें रेड मीट जो है वो ज़्यादा होगा और लेस फैट जो है वो प्रेजेंट होगा, ठीक है ना। So this is the image of what, this is the image of Charolais cattle, ठीक है। सो फिर उसके बाद नेक्स्ट है, next example is what, next example is Chihuahuas and Great Danes are the bred of size, ठीक है ना। देखो ब्रीडिंग करा के, सेलेक्टिव ब्रीडिंग करा के डॉग्स के दो स्पीशीज़ जो है वो प्रोड्यूस किया, ठीक है ना। The first one is this, ठीक है ना, जो फर्स्ट वन है जिसको प्रोड्यूस किया है, एंड सेकंड वन ये है, ठीक है। जब हम देखते हैं, जब इसको हमने आ, इनकी प्रोडक्शन तो कराई, ठीक है ना, लेकिन जब हम देखते हैं तो जो आ, ये ऑर्गेनिजम्स है, ठीक है ना, जो ये ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट होता है, ठीक है, तो ये किससे रिलेटेड है, साइज से रिलेटेड, ठीक है ना। अगर साइज से रिलेटेड से रिलेटेड मीन्स ह्यूमन को लगा कि ये जो डॉग्स है, ठीक है ना, these both are beneficial as well as interesting, ठीक है, तो उनके साइज़ के लिए क्या हो गया, ये जो दो स्पीशीज़ है डॉग के उनको सेलेक्ट किया गया और उनकी ग्रोथ जो है वो कराई गई, ठीक है ना। So these are the two dogs, these are the two species of dogs, ठीक है ना, ग्रेट डेनिस एंड चिहुआस, ठीक है ना। These are what, these are the वो these are the example of, these are the example, ठीक है ना। अब उसके बाद हम uh, एक कंपैरेटिव देखते हैं, क्या देखते हैं, उसके बाद हम देखते हैं selective breeding and natural selection, ठीक है ना। What is the difference between selective breeding and natural selection, ठीक है। तो जब हम देखते हैं नेचुरल सिलेक्शन या सेलेक्टिव ब्रीडिंग की जब हम बात करते हैं, ठीक है, द मेन डिफरेंस बिटवीन, जब हम नेचुरल सिलेक्शन की और सेलेक्टिव ब्रीडिंग की बात करते हैं, ठीक है ना, तो the main difference between the natural selection and the selective breeding is human involvement, ठीक है ना। यानी अगर हम इनमें डिफरेंसेस देखें कि हाँ नेचुरल सिलेक्शन और आर्टिफिशियल सिलेक्शन में ऐसा क्या डिफरेंसेस है, तो अगर हम डिफरेंसेस देखते हैं तो वो क्या है, the main difference between natural selection and selective breeding is human involvement, ठीक है ना। जब ह्यूमन जो है वो इन्वॉल्व होता है, ठीक है ना, तो सेलेक्टिव ब्रीडिंग में क्या होगा, ह्यूमन इन्वॉल्वमेंट, ठीक है। The main difference between natural selection and the selective breeding is human involvement, ठीक है ना। मेन डिफरेंस यही है कि नेचुरल सिलेक्शन में नेचर जो है उसको सेलेक्ट करेगा उस ऑर्गेनिज्म को, ठीक है, और आर्टिफिशियल सिलेक्शन में या सेलेक्टिव ब्रीडिंग में क्या होगा, जो सेलेक्टिव ब्रीडिंग है उसमें ह्यूमन इन्वॉल्वमेंट होता है, ठीक है ना। तो ह्यूमन इन्वॉल्वमेंट होने की वजह से मेन डिफरेंस जो है यही है कि जो मेन डिफरेंस जो है वही है कि सेलेक्टिव ब्रीडिंग में ह्यूमन इन्वॉल्वमेंट होगा और नेचुरल सिलेक्शन में नेचर जो है उसकी इन्वॉल्वमेंट होगी, ठीक है। नेक्स्ट जो है अगर हम देखते हैं नेचुरल सिलेक्शन में क्या होता है, नेक्स्ट जो डिफरेंस, अगर हम नेचुरल सिलेक्शन की बात करते हैं, जो रिप्रोडक्शन है किसका, ऑर्गेनिजम्स का, सर्टेन ट्रेड्स के लिए, with certain traits is attributed to improved survival of the reproductive ability, ठीक है ना, या survival of the fittest. Natural selection में हम क्या करते हैं, नेचुरल सिलेक्शन में नेचुरल सिलेक्शन में हम द किसी भी ऑर्गेनिज्म की जो रिप्रोडक्शन है, ठीक है ना, या रिप्रोडक्शन रेट जो है किसी भी सर्टेन कैरेक्टर के लिए, ठीक है ना, वो हम क्यों कराते हैं, that is attributed to improve the survival, ठीक है ना। तो हम उनकी रिप्रोडक्शन इसके लिए कराते हैं ताकि उनकी सर्वाइवल रेट जो है वो बढ़ जाए या रिप्रोडक्टिव एबिलिटी जो है वो बढ़ जाए, ठीक है ना। तो एक अगर उनकी सर्वाइवल रेट बढ़ेगी, ठीक है ना, और सेकेंडली जब ये आपस में रिप्रोडक्शन करेंगे, ठीक है, तो एक तो ये सर्वाइव करेंगे, सर्वाइवल रेट बढ़ेगा तो इनकी पॉपुलेशन बढ़ेगा। सेकेंडली जब इनकी रिप्रोडक्शन रेट जो है वो भी क्या होगा, रिप्रोडक्टिव एबिलिटी जो है अगर वो भी इम्प्रूव हो गई तो इनकी पॉपुलेशन जो है वो भी बढ़ेगी, ठीक है। पॉपुलेशन बढ़ने से क्या होगा, उनकी पॉपुलेशन बढ़ने से क्या होगा, they will be dominant in comparison to other organisms, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट, ठीक है ना। नेचुरल सिलेक्शन तो uh, ऐसी जो फिनोमिनन है उसको हम सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट भी कहते हैं, ठीक है। और उसके बाद अगर हम देखते हैं next difference between artificial and natural selection में, तो that is the artificial selection जो है उसमें क्या होता है, ह्यूमन जो है फेवर स्पेसिफिक ट्रेट, ठीक है ना, and control the breeding of those traits, ठीक है ना। नेचुरल सिलेक्शन में हमने देखा जो ह्यूमन की सिलेक्शन है ड्यू टू सर्टेन वेरिएशंस या due to their differential reproduction, ठीक है, या difference in their reproductive rate, ठीक है। तो उस वजह से क्या होता है, उस वजह से जो नेचर जो है उन स्पेसिफिक ऑर्गेनिजम्स की क्या करते हैं, सिलेक्शन करते हैं, ठीक है ना। लेकिन आर्टिफिशियल सिलेक्शन में क्या होगा, इसमें ह्यूमन जो है ह्यूमन जो है फेवर करेगा किसी स्पेसिफिक किसी ऑर्गेनिज्म में जो स्पेसिफिक ट्रेट हो या स्पेसिफिक कैरेक्टर हो, उसको ह्यूमन जो है सेलेक्ट करेगी या फेवर करेगा, ठीक है। फिर उसके बाद जो ब्रीडिंग है, ठीक है ना, ब्रीडिंग कराएँगे उन ऑर्गेनिजम्स को या कंट्रोल करेंगे ब्रीडिंग्स को बिटवीन दोस ऑर्गेनिजम्स, ठीक है ना। इन ऑर्गेनिजम्स की ब्रीडिंग में, ब्रीडिंग के लिए या स्पेसिफिक ट्रेट के लिए इनकी ब्रीडिंग को कंट्रोल करेगी, ठीक है। तो इस तरह की जो सिलेक्शन है जिसमें ह्यूमन इन्वॉल्वमेंट होता है उसको हम आर्टिफिशियल सिलेक्शन कहेंगे, और जो सिलेक्शन प्रोसेस, ठीक है ना, जिसमें नेचर के इन्वॉल्वमेंट हो उसको हम कहेंगे नेचुरल प्रोसेस, ठीक है ना। So these are the few differences that exist between these organisms, ठीक है ना। तो फर्स्टली अगर हमने देखा डिफरेंसेस में क्या है, ह्यूमन इन्वॉल्वमेंट जो है सेलेक्टिव ब्रीडिंग में और नेचुरल नेचर की इन्वॉल्वमेंट इन नेचुरल सिलेक्शन, ठीक है। नेचुरल सिलेक्शन में क्या होता है, रिप्रोडक्शन जो है ऑर्गेनिजम्स की, ठीक है ना, किसी भी स्पेसिफिक ट्रेट के लिए, ठीक है ना, that is वो उसका क्या पर्पस होता है, उसकी पर्पस जो है सर्वाइवल रेट को क्या करती है, इम्प्रूव कराती है, और रिप्रोडक्टिव एबिलिटी को क्या करती है, इंक्रीज़ कराती है, जिस वजह से ऑर्गेनिजम्स जो है इनके that will be the predominant organisms in the environment, ठीक है, जिसको हम कहेंगे सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, ठीक है ना। The organism will be fit, ठीक है ना, फिट होने की वजह से उनकी जो फिट होने की वजह से क्या होगा, इनकी जो पॉपुलेशन बढ़ेगी और एनवायरनमेंट में that will play predominant role, ठीक है। तो उस तरह की जो सिलेक्शन है उसको हम क्या कहेंगे, आर्टिफिशियल नेचुरल सिलेक्शन, ठीक है। और आर्टिफिशियल सिलेक्शन में जो थर्ड था हमने देखा कि ह्यूमन जो है किसी स्पेसिफिक ट्रेट को फेवर करेगा, ठीक है ना, किसी स्पेसिफिक जो ब्रीड्स है डिफरेंट डॉग्स के, ठीक है ना, या इनके जो प्लांट जो है डिफरेंट जो मॉडिफाइड जो प्लांट्स है उनको हम प्रोड्यूस करती हैं, ठीक है ना, जिनमें क्या होते हैं न्यूट्रिएंट वैल्यू जो है वो बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। अगर न्यूट्रिएंट वैल्यू बहुत ज़्यादा होगा तो उस वजह से क्या होगा, आ, उसकी वजह से आ, जो ऑर्गेनिजम्स है, ठीक है ना, जो प्लांट ऑर्गेनिजम्स है, ठीक है, तो उनमें हम जो ऑर्गेनिज्म को जिसको हम प्रोड्यूस कराती प्रोड्यूस कराते हैं उनकी जो न्यूट्रिएंट वैल्यू ज़्यादा होगा तो हम आपस में ब्रीड करा के वैसे जो ऑर्गेनिजम्स जो है, वैसे जो प्लांट्स है उनको प्रोड्यूस कराते हैं, ठीक है ना, जिनकी क्या हो, जिनकी आ, जिनका क्या हो उन ऑर्गेनिजम्स का जिनकी अगर न्यूट्रिशन या न्यूट्रिएंट वैल्यू या न्यूट्रिशन वैल्यू बहुत ज़्यादा हो तो वैसे जो ट्रेट्स उनमें प्रेजेंट होता है उसकी आपस में हम ब्रीडिंग करा के उस तरह के ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस करेंगे जिसमें वो स्पेसिफिक ट्रेट जो है वो प्रेजेंट होगी, ठीक है ना। तो ये होता है एक केस Of nature artificial selection in case of plants, ठीक है। तो ये आर्टिफिशियल सिलेक्शन जो है that is applicable in both plant as well as animal. जो ये आर्टिफिशियल सिलेक्शन है ये प्लांट्स में भी एप्लीकेबल है और एनिमल्स भी एप्लीकेबल है, ठीक है। तो this is how the artificial selection और, uh, टेक्स प्लेस, ठीक है ना। See these are the examples of artificial selection in case of plants, ठीक है। तो जब हम आर्टिफिशियल एग्जाम, आर्टिफिशियल सिलेक्शन की एग्जांपल देखें प्लांट्स में, ये देखिए, आ, आ, यहाँ पे <coughs> सॉरी, यहाँ पे देखिए these are the, uh, plants of Brassica oleracea, ठीक है ना। ये जो प्लांट्स है किसकी, ब्रासिका ओलेरेसी की, ठीक है। तो ऐसी जो प्लांट्स है उसमें उनको हम आर्टिफिशियल सिलेक्शन मीन्स उनकी जो कुछ स्पेसिफिक ट्रेट्स है जिनको, ह्यूमन ने प्रेफर किया कि, uh, uh, that, uh, that was found to be helpful, ठीक है। तो इनकी आपस में ब्रीड कराते हैं, ठीक है ना। इन ऑर्गेनिज्म की आपस में ब्रीडिंग कराई, ठीक है ना। ब्रीड करने के बाद क्या किया, इनको आर्टिफिशियली सेलेक्ट किया, ठीक है ना। ब्रीडिंग कराया, फिर उसके बाद, ब्रीडिंग कराने के बाद डिफरेंट वैरायटीज़ जो है हमने प्रोड्यूस की, ठीक है। तो ब्रासिका ओलेरेसी के, आर्टिफिशियल सिलेक्शन में या ब्रीडिंग कराने से जो डिफरेंट वैरायटीज़ प्रोड्यूस होती है उसमें ब्रोकोलाई है, ठीक है। सेकंड इज़ द कॉलीफ्लावर, ठीक है। Third is the collard greens, ठीक है ना, या कोलराबी, ठीक है ना, एंड ब्रसल ब्रसल स्प्रॉट्स या केल या कैबेज, ठीक है ना। So these are what, these are the different, different, these are the different organism that are produced by artificial selection, ठीक है। ब्रासिका ओलेरेसी की इंटरब्रीडिंग कराने के बाद डिफरेंट ऑर्गेनिज्म हमने जो प्रोड्यूस किया, प्रोड्यूस किया, ठीक है ना, जो डिफरेंट प्लांट्स, ठीक है ना। जैसे अगर आप ब्रोकलाई का एग्जांपल लेते हो, ठीक है ना, तो इसमें जो प्रोटीन कंटेंट है, इसमें जो न्यूट्रिएंट कंटेंट है बहुत ज़्यादा है, ठीक है। Cauliflower is also an example of artificial selection, ठीक है ना, और कोलराबी, ठीक है ना। These are the vegetables that are used on a daily routine basis जो है हम जिसको यूज़ करते हैं, ठीक है। तो these are the vegetables, ठीक है, जिनको हम आर्टिफिशियली, आर्टिफिशियल सिलेक्शन से हमने इनको प्रोड्यूस भी किया जाता है, ठीक है ना। सो नेक्स्ट अगर आप देखो that is, that is what Teosinte and its modern descendant corn, a product of artificial selection, ठीक है। These, uh, these are the, uh, Indian corn, ठीक है ना। अगर आप देखो these are the ancestral corn, ये क्या है, प्रिमिटिव कॉर्न है, ठीक है। तो इसकी, uh, आर्टिफिशियल सिलेक्शन करा के हमने एक मॉडर्न कॉर्न जो है उसको प्रोड्यूस किया है, ठीक है ना। ये कॉर्न जो है that is also produce by the artificial selection, ठीक है। So this is also an example of artificial, uh, selection, ठीक है ना। Teosinte and its modern descendant.
या आप देखें, हाँ, these are the cattles. अगर हम इन केस ऑफ कैटल्स, ठीक है ना, फॉर मिल्क यील्ड के लिए हम डिफरेंट कैटल्स को क्या करते हैं, ब्रीड करा के हम डिफरेंट जो कैटल्स हैं उनको प्रोड्यूस कराते हैं, ठीक है। तो उसमें अगर आप देखें तो चिलिंगम वाइट जो है, ये जो यहाँ पे कैटल जो है, या जॉन्सी जो कैटल है, ठीक है ना, जॉन्सी जो कैटल है, ठीक है ना, ये these are the cattles which are produced by artificial selection, ठीक है ना, in order to in order to increase the yield, ठीक है ना, मिल्क यील्ड को प्रोड्यूस करने के लिए हम इंटरब्रीड करा के एक स्पेसिफिक या एक स्पेशल जो है ब्रीड उसको प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। So these are the examples, ठीक है, these are the examples which are mainly related to the artificial selection, ठीक है। So this is sufficient for today's lecture. So thank you, thank you very much.